आगर मालवा जिले में इन दिनों पढ़ रही कड़ाके की ठंड से जनजीवन अस्त्वियस्त है सुबा पढ़ रही घने कोहरे के कारण सड़के भी गीली हो जाती है वहीं तेज ठंड के चलते उसकुलों के समय में परिवर्दन किया गया है राश्ट्री आयुष मिशन के तहट आगर मालवा में गते दिनों लगाये गए आयुष स्वास्त शिविर में 727 रोगियों का आयरवेदिक पद्दती से उपचार कर निशुलक औशधी परदान की गई वही मौस्मी बीमारी, ज्वर, उदर रोग, शिशु रोग, इस्त्री रोग, ब्लेट प्रेशर, शुगर वा जोडों के दर्द की बीमारियों का उपचार कर डेंगू से बचाओ है तू होमिपेथिक दवाईयों का भी वितरण किया गया परदानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के तहट आगर मालवा जिले में गत दिनों आयजित की गई कारशाल में जिले के आसंगटित श्रमिकों को योजना की जानकरी देते हुए श्रम पदादीकारी ने बताया कि श्रमिक वर्ग के लिए शुरू की गई इस योजना में प्रतीमा आयू अनुसार 55 रुपे के 190 रुपे योजना में योगदान करना होता है उतनी ही राशी शासन द्वारा योजना में श्रमिक के पक्ष में जमा की जाती है 60 साल आयू पूर्ण करने के बाद श्रमिक को न्यूनितम 3000 रुपे प्रतीमा पेंशन की पातरता होगी राश्ट पिता महात्मा गांधी की 150 वी जैनती के उसर पर पिछले दिनों गांधी दर्शन यातरा पर आधारित आगरमालवा जिले में महात्मा गांधी के जीवन दर्शन और विचारों से प्रेरित फिल्मों का प्रदर्शन वानुक्रन नाटुकू का प्रदर्शन किया सोचता सर्विक्षन 2020 के अंतर गत आगरमालवा शहर को ODF डबल प्लस घोशित किया गया है गौरतला भे की ODF डबल प्लस होने पर सोचता सर्विक्षन 2020 में आगरमालवा को 500 अंक हासिल होंगे राजस्तरी वुमेन मद्ध भारत होंकी प्रतियोगिता का गत दिनों आगरमालवा में समापन हो गया स्टेडियम ग्राउंड पर खेली गई प्रतियोगिता के फाइनल मुकाबले में शाजापूर ने आगरमालवा को दो अंकों से हरा कर प्रतियोगिता पर कबजा कर लिया दो दिवसी इस प्रतियोगिता में गौलियर, मुरेना, राइसेन, बढ़वानी, इंदोर, विदीशा, नीमच, शाजापूर, मंसोर, धार, देवास और आगरमालवा सहीत 12 जिलों की टीमों ने हिस्सा लिया उसकूली शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ाने और बच्चों में पढ़ाई का आँखलन करने के उद्धेश से आगरमालवा जिले में भी गत दिनों शास्की उसकूलों में कौपी चेकिंग का एक दिवसी अभियान के तहट जिले के 183 उसकूलों में 61 अधिकारियों ने कौपियां चेकिंग की और निश्चित प्रारूप में निरिक्षण प्रतिवेदन जिला शिक्षा केंदर में उफलब्द कराए आर्थिक रूप से कमजोर महिलाओं को उनके घर के उप्योग के लिए पौस्टिक सबजी फल इत्यादी की पूरती के लिए किचन गार्डन बनाने के लिए प्रोसाहित करने के लिए आगरमालवा करशी भाग दोरा जिले में ग्राम लाला की 20 महिलाओं का समू तयार कर पि लगवाई जा रही है वहीं बस्टेंड बढ़ोद रोड चो रहा चावनी नाके पर 16-16 मीटर के तीन हाई मास्ट और 60 किलो वाट के तीन ट्रांसफार्मर भी लगाये जा रहे हैं आपकी सरकार आपके दोर कारिकरम के तहट आगरमालवा जिले के ग्राम बीजा नगरी और ग्राम गंगापुर में गत दिनों लगाये गए शिविर में कलेक्टर संजे कुमार साहित जिला अधिकारी करणों ने ग्रामिन अंचलों में रहने वाले आम जनों की रोज मर्रा क समस्याओं का निराकरण किया वहीं अधिकारियों ने ठीक साले ग्राम पंचायत आंगनवाली केंदरों में पोशन वित्रण वाई स्कूलों में शिक्षण कारे आधिकावलों कन भी किया विजे दीवस के मोके पर गते दिनों आगर मलवा में आयुजित किये गए कारिकरम में वर्ष 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध में शामिल हुए जिले के साथ सेनिकों में से उपस्थित चार सेनिकों और तीन सेनिकों के परिजनों को शॉल, शिरिफल और सम्मान पत्र के साथ सम्मानित किया वहीं स्कूली बच्चों ने आकरशक कारिकरम प्रस्तित किये कारिकरम इस्थल पर जन्न संपर्ख विभाग दोरा युद्ध समय के चाहे चितरों की प्रदशनी भी लगाई गई लोक सेवा प्रदान गारंटी अधिनियम 2010 के तहट प्रदाय की जाने वाली सेवाओं को समयावधी में प्रदान ना कर तीन दिन विलम करने पर आगर मालवा कलेक्टर संजे कुमार ने जिले की बढ़ोद मुख्य नगर पाली का अधिकारी जस्वन्त नर्वाल पर 20,000 रुपे की शास्ती अधिरोपीत की है सच भारत मिशन ग्रामीन के तहट आगर मालवा जिला पंचायत की CEO अंजली जोसेफ ने समिक्षा करते हुए बताया कि जिले की बढ़ोद, सुसनेर, नलखेडा और आगर मालवा जनपत पंचायतों में 84 पंचायतों के 1265 शोचालयों विहिन घरों में 25 जनवरी तक शोचाल पंचायतों में आतता हिए ठागर मालवा जनigkeit म ng nut tu अभा जनपत पंचायतों में 85 शोचालयों में learners चायतों में है जिले कि तपींशकारत के अरेवा जनपतर।